पैसो की कोई परिशानी नहीं है हलो प्यारी डॉल वा, क्या मैं स्वर्ग में हूँ ज़रा ये देखो क्यारल टॉइ शॉप में पहली बार आई हो पीछे हटो मुझे फैशनेबल डिवाइस देखने दो चलो भी नूब्स इसकी हवास बढ़िया है मेरी कलेक्शन में अगलास मज़े किसी मिल से पसंद है वो, शायद गरीब से भी बुरा है शेल्स पर बैटके ठटे नहीं दोस्तो अब मैं खुश हूँ ओ, कितना डरावना है मॉंस्टर से डर गई बहतर होगा कि प्राइस को देखो ए भगमान और जाओ, हमने अभी तक सब कुछ नहीं देखा है सही बात है, मैं शेप में वापस आ गई ये मेरे रूम में आचा लगेगा आज नहीं, तयार हो वा, शाइनी बॉक्सीबू शानदार काफी भेंगा है हम ये खरीद नहीं सकते हमें बॉक्सीबू को यहीं छोड़ना होगा चलो अपनी सेविंग्स गिनते हैं एक सेकेंड ये किसी काम का नहीं है और तुम कहां से आए हो, रिकार शायद यहां कुछ कीमती है ओ, ये कॉईन जैसा लग रहा है ये एगनम चिपका हुआ है अहां, मैं इसे ही ढून रही थी आखिरकार गम मिल गई अम मैं वो छिपे हुए सेंज बाहार निकालूँगी शुक्रिया, मैं ठीक हूँ सीक्रेट पॉकेट में क्या है बढ़िया, एक पूरा डॉलर और बस एक ही नहीं चलो दुबारा चेक करते है और मिल गए क्यों नहां, सारे खटे करेट बुरी किस्मत है सिर्फ हापी मील ही आएगी ला जवाब पैसे ढूनते ढूनते मुझे भूख लग गई, ये खाने का समय है क्या खुश्भू है खेट, इतनी जल्दी नहीं बहन हे, क्या हुआ गुडबाई मेरे प्यारे डिनर मुझे एक बड़ी आइडिया आया है सांड्रा, ये जूसी बर्गर हमारी दिखकत को दूर करने में हमारी मदद करेगा तो खीक है, अगर हम एक मॉंस्टर नहीं खरीच सकते, तो हम उसे खुद बनाएंगे चलो जरूरत का समान ढूनते है तो घर हर तरह के समान से भरा हुआ है चलो बॉक्स लेते हैं और काम पर लगते है वर्क प्लेस मेरा इंतिसार कर रहा है तो मेरे चीज बर्गर को नुकसा नहीं पहुंचाओगी मुझे चिंता हो रही है यकीन करो ये सही हातों में है इस दौरान मैं येलो हैंडल्स को कैंची से काट दूँगी वैसे हमें थोड़ी देर बाद इसकी जरूरत पड़ेगी अब मैं ध्यान से पैकेज के उपरी हिस्से को काटूँगी जिससे छोटा स्क्वेर बेस मिलेगा अगला क्या है मैं अंदर सॉफ्ट स्पंज के दो टुकड़े डालूँगी सीधे बातरूम में से अंदर जाओ चाबी मैं इन फ्राइस से ज़ादा देर काम नहीं चला सकती चलो सर्फेस को साफ करती है सच में और कुछ मत कहो यहाँ वो टुकड़ा काम आएगा हम इसे होट ग्लू से कवर करेंगे और उसे रेट साइट पर लगाएंगे दूसरे हैंडल को दूसी साइट पर चिपकाएंगे कुछ बनने लगा है क्या मैं ले सकती हूँ पर उसमें अभी बहुत सारे बचे है मैं बच वे काटबूर टॉप से ट्राइंगल्स काटूँगी मेरे सीक्रेट इंग्रीडियेंट ट्राइंगल्स को स्प्रिंग से जोड़े और ग्लू से चिपकाएं बर्गर बूम कुछ भी पकड़ सकता है अपने फ्राइस को देखो मैंने फ्राइस को पांच उंगलिया बनाने के लिए बीच में रखा है हमें एक छोटी वाली चाहिए आखरी उंगली के लिए आदा काफी है स्नाप के इस तुकड़े पर ग्लू लगाए और हाच तयार है बहुत अच्छे से चिपका है ओ तुमने दो बनाए है मुझे अपना बर्गर दे दो मैंने इसे पहले ही खा लिया है मुझे पता है उदास मत हो मुझे उस जैसा कुछ मिल गया है शेल्फ से होडर्स चलो एक्सपेरिमेंट करते हैं खेर फ्राइस अब तुम्हारा यहां कोई काम नहीं है अब मेरा पेट खत्रे से बहर है ध्यान दो सैंड्रा एक दीखे बॉक्स कटर के साथ कोई मजाथ नहीं ध्यान से शरार्ती मॉंस्टर बदमाशर को काटता है क्या हमें मॉंस्टर का चहरा बनाना चाहिए प्लास्टिसिन इस्तमाल करने का समय है मसदा चीज है ये सांप जैसा दिखता है एक ग्रीन टंग बढ़िया रहेगी पसंद आई मैंने भी एक मास्टर पीस बनाया है बॉक्सी बिना आखों के कैसा रहेगा इने चुपकाओ मैं तुम्हारी मदद की शुक्र गुजार हूँ बेहन लेकर पहले टैमरन येलो चीज की कमी लग रही है वोला हो गया वाइट हमारे दोस्ट को बढ़िया समायल देगा बहुत छोटा दार्थ और बाकी के शान्त हो जाओ वो सब यहाँ है प्यारे चेहरे पर जादू करते है मैंने ओपर की इससे पर सिलिकॉन ब्लू लगाई और नुकीले दान्त भी तुम इसमें माहर हो इस तरह के नुकीले दान्तों वाले मॉंस्टर से तो किसी को भी जलन होगी लेकिन ध्यान मत भटकाओ क्योंकि चीज और साले टंग भी इंतिजार कर रहे है उन्हें बीच में रखे और मिस्टर बॉक्सी का मूँ बंद कर दे उसके दातों के ओपर ग्रीन पीपर्स लगाना न भूले भयान अकलुक है हम एक स्प्रिंग को गर्दन की तरह इस्तमाल करेंगे और उस पर सर लगाते है याहू, वो खुजी से सिर्फ हिला रहा है मेरी बेहन जीनियस है चलो अपनी एनर्जी वापस लाए ऐसे ओकेजिन्स के लिए मेरी टेबल के नीचे क्रिस्प ब्रेड है अच्छे सिखाओ एक बार में खाना खाना और बनाना मुझे पसंद है कैलरी को बात के लिए बचा लेते हैं चलो शुरू करें हमारी डाइट डिश की ट्रांस्फोर्मेशन हो रही है मैंने चार टुकडे चुने है मैंने उन पर थोड़ी ग्लू लगा दी है फिर मैं क्रिस्प ब्रेड को सान्विच की तरह फोल्ड करती हूँ और बड़िया स्प्रिंग्स फिर से वो ग्लू से पहले ही मिल चुके है और वो साथ में सखी रहेंगे मुझे लगता है कि वो हमारे बिस्दिस के लिए कममाल के कपल है थोड़ी धर सोचो सांड्रा ये कौन सा बॉड़ी पार्ट है समझ गई शायद लेग्स हम मॉंस्टर को एक साथ जोडते है मैं बॉक्सी को पलड़ देती हूँ और पहले सिर को बॉटम से जोडती हूँ मत करना कन जूसी विज होड ग्लू अच्छा बनेगा हमारा बॉक्सी बू खुद से बनाया हुआ टॉय मिस्टर बॉक्सी टीम के साथ बात करना चाते हैं मुझे पता है कि उसका खाने से ध्यान कैसे भटकेगा चलो कुछ पैसे कमाते हैं इसके बार टूट रहे हैं इसे वापिस ले लो हमारे बर्गर बू को 20 में करीबे और डिसकाउंट के साथ दोस्ट कुछ हैंडमेड चाहिए मैं तुम्हारे इस टॉय के बिनावे बढ़िया हूँ कितना बत्तमीज है चलो एक आफली बार कोशिश करते हैं हाई लेडी हेलो एशानदार मॉडल के बारे में क्या ख्याल है दिलचस्प है मैं इससे लूँगी ये लो खेलो और मज़े करो बाई बाई ए अससेस्टेंट ये क्या है खुद से बाक्सी हूँ बनाने के लिए एक सेट बिल्कुल हमार पास ये है वेटेड बाक्स बाद में मिलते हैं चलो जल्दी घर चले हम अपनी शाम एक नज़ बियाएवाइ प्रोजेक्ट पर बिताएंगे मैं दूसरी खुरसी लेकर आई खेर बाक्स अपने सीक्रिट रिवील करो रहसमी चमक वाह इसे पर्टो इतने सारे अलग-अलग पार्ट्स ये पता चला कि मिस्टर बू कोई आम आदमी नहीं है पेंट को सूपने में काफी समय लगता है तो चलो इसके साथ शुरू करते हैं एक छोटे स्पन्ज के साथ बॉक्स को ब्लू पेंट करें तुम नाचोस कब लाई काम पर लग जाओ हमार पस एक जिम्मिदारी का काम है मेरे पास कोई चॉइस नहीं है मौम के बाद तुम बहुत स्रिक्ट हो कैरल दो वरकर्स के साथ क्राफ्ट बनाने की स्पीड बढ़ जाती है मैं स्पन्ज को आलिशान लाल कपड़े से लपेटूंगी अगला स्टेप है एक सुन्दर धाग इससे सिलना बस कुछ प्रिक स्पन्ज को एक दूसरे के ऊपर रखे और एक सुनी से साइट को सिले तयार है क्या आप मॉंस्टर का सिर पहचान पा रहे है इसके बाद एक स्टेशनरी नाइफ के साथ येलो टामरेंड स्ट्रिप से ट्रायांगुलर दाथ काट ले इस फ्लफी को तीखे फैंग से सजाए और ते मज़दार आखे चिपकाए इसे बस अब लचीली गर्दन चाहिए मैंने जान बूच कर कलर्ट स्प्रिंग्स लिए है शिकार का इंतिजार कर रही हूं सैंडरा गेम जैसा दिखता है मैंने ये बनाया है लेकिन ये काफी नहीं है तुम्हारा क्या मतलब है? मैं तुम्हें बना कर दिखाऊंगी स्मार्टी पैंट किती बत तमीज है अब ठीक है ये पूरी पागल है मैं पॉस बनाती हूँ खास अंग्रीडियन यहां है प्लास्टिसन के एक टुकड़े से एक छोटा पैर बनाऊंगी फिर उसमें एक स्प्रिंग लगा दे वाइट प्लास्टिसन से तीन नाखुन बनाए और ध्यान से उन्हें पैर पर लगाए अब हतेली और उंगलिया बनाने का समय है चार ही ठीक रहेंगी दूसरे स्प्रिंग को सीधे प्लास्टिसन की हतेली के बीच में लगाए मैं इसमें पंजे भी लगाऊंगी हाइफाइ मुझे पसंद आया मज़िदार पंजे है और मैंने आखेकार पेंटिंग पूरी कर ली है संदर है है ना मैं उस वर्ड का इस्तमाल नहीं करूँगी आर्टिस्ट मुझे अब बॉक्स को पूरा करना चाहिए इस बीच जाओ अपने आपको साफ करो हाँ सही कह रही हो तब तक मैं शांती से मॉंस्टर के हाथ और पेर जोड़ूँगी पहले वाली जगा पर है बाकी की लगाते है मैंने कभी नहीं सोचा था कि बॉक्सी को जोड़ना इतना दिल्चस्प होगा थोड़ी सी ग्लू और पंजे अच्छे लग रहे है हमें लेक्स को नीचे चिपकाना चाहिए मैंने उन्हें बनाने में बहुत महनुत की है तुम जल्दी ही चलोगे बेबी बू चलो पसंदीदा पिंक डिवाइस हाल ग्लू ने मुझे कभी निराथ नहीं किया हमारे मॉन्स्टर का ये वर्जिन बढ़िया लग रहा है चलो ध्यान दे आखरी टचस दे रहे है बढ़िया वो अच्छी तरह से चिपक गया है तुम अपने सर के बिना चिल नहीं कर सकते लेकिन चिंता मत करो मैं तुमें एक भयानक मॉन्स्टर जेंटलमें बनाऊंगी हमारी दुनिया में तुम्हारा स्वागत है शागी मज़े करो अपने आपको साफ तनक मुश्किल काम था ये बहुत सुन्दर है क्या ये साइलेंट है मेरे पास म्यूजिक पर काम करने का समय नहीं था अब बगांखे गाएंगी स्टार कहां है हे हम लखी है क्या हम इसस सजाए बहुत बढ़िया हमने अपना दूसरा क्राफ पूरा कर लिया है और आपको कौन सा बॉक्सी सबसे अच्छा लगा कमेंट्स में बताएं ये बहुत महंगा होना चाहिए क्या पचास डॉलर सही रहेंगे बहुत सस्दा है बेहन हमारी महनत कम से कम 500 की ही होनी चाहिए तुम एक बिजनस वुमिन हो यहां बैठो प्लाश बेबी और कस्टमर का ध्यान अपनी तरफ पीचो मुझे लगता है काम अमी हो जाएंगे हमार पस काम है देखो सर लिमिटेड एडीशन मेगा पॉपिलर बॉक्सीबू को डिसकांट पर खरीदे मुझे भी एक चाही डाडी लेकिन मैं इतने पैसे खर्ष नहीं कर सकता आप मुझे दूसर तरीका इस्तमाल करने के लिए मजबूर करें हो मिस्टर मुझे घर ले जाओ मैं बॉक्सीबू के बिना कैसे है सकता हूँ मैं इसके लिए एक मिलियन भी दूँगा फुरे क्या हम टी पार्टी करें शू बेकार कागस के टुक्रे बेटी मेरे लिए रुको बाई तुम पिताईशी हिपनोटिस्ट हो हे भगवान हमारे पैसा बुस बॉक्स के लिए पैसे है मैं गोल्ड बॉक्सी खरीदने के लिए आई हूँ जल्दी वापिस आना वो यहीं था बुरी किस्मर लेकिन मुझे पता है कि तुम्हार लिए और क्या है पांच सो डॉलर और ये अब तुम्हारा है तो ये डील हुई ये एक खास मागनिफाइन ग्लास के साथ आता है ये तुम्हारी बॉक्स जीबू को सही धंग से जोडने में मदद करेगा क्या तुम्हें पूरा यखीन है मैं गरेंटी देता हूँ बेवकूफ और इसमें ऐसा क्या खास है चलो चले फिव इन दिनों गोल्ड भारी है इससे देखने का इंतिजार नहीं हो रहा मैं बहुत एक्साइटेड हूँ चलो देखते है सच में बहुत सुन्दर है और गीगा रिच मॉंस्टर के कॉंपनेंस क्या होते है बढ़िया क्राफ्ट काफी अलग लग रहा है हमारे पास पूरा खजाना है कुछ मेरे लिए भी है तो चलो ब्यूटी बनाएं लगता है लड़िकियों को असली मिलियनेर मॉंस्टर मिल गया है लेकिन क्या वो इसका हर हिस्सा जोड पाएगी खीचो सांडरा मैं शर्ट लगाती हूँ कि ये रेट चीज बहुत जरूरी अलिमेंट है शायद एक नीट्रॉइट है चलो इसकी जाच करें और पता लगाएं मनी बैग बॉक्सी साजिश करना जानता है हे मुझे लगता है कि मैं एक मिनी मिनरल से टक्रा गई हूँ ये काफी कीमती पत्थर है बेहन चलो घेरी खुदाई करें एक और बहर आया हमारी खरीदारी शायद लगी है मैं हमेशा से एक सिफाय चाती थी जल्दी ही कलेक्शन बन जाएगी बहुत घेरा ही तक बोल्डर इसमें जरूर कुछ कीमती है शानदार फिर से सोना दिल चस्प है हाँ चलो बॉक्स के अंदर देखें अहाँ हमें स्पाइक्स का इस्तमाल करना होगा कितना शानदार सेट है लेकिन कच्रे से छुटकारा पाना कोई असान काम नहीं है ठीक है इसे यहाँ डालो अच्छा आइडिया है कैरल अलविदा ट्राश मेरा वाक्यूम क्लीनर बाकी गंदगी को साफ करेगा टेवल को साफ सुक्रा होना चाहिए क्योंकि हमार पास दिम्मेदारी का काम है अब जरूरी टूल्स का समय है डरो मत तुम क्या करने वाली हो क्या तुम्हें इंगट पसंद नहीं है मैं ये नहीं देख सकती मेरे कानों को बक्ष दो मैं तुमसे भीख मांग रही हूँ बाक्स दी बूखे पॉस काट दिये गए है मैंने बहुत अच्छा काम किया देखो क्या ये सुन्दर नहीं है खत्म हुआ वाह ये कमाल का है उसका सिर बनाने के लिए बॉक्स चाहिए साथ ही एक प्लास्सिसन बेस जल्दी से बहर आओ छोटे स्पाइक्स पीला उसका सूट करेगा ये लो चलो मांस्टर का इक राइट मूँ बनाते है मैं दिवारों को अंदर से अच्छे से ढख दोंगी और बढ़िया बनाऊंगी रिजल्ट बुरा नहीं है तुम क्या कहती हो क्या ये डराने वाला लग रहा है बहुत जादा हम दातों को ध्यान से जोड़ेंगे मेरा गैजट काम पर लग गया है मैं ग्लू लगा रही हूँ और तुम मुझे स्पाइक्स दोगे पहला लग गया है बढ़िया आप चीज़े घड़ी की तरह चलेगी ऐसा लगता है कि मॉंस्टर नमबर थी मेरा दिल चुराने वाला है और ये जेम्स आखों के लिए है तुम सही कह रही हो बस थोड़ी हाट ग्लू लगाए और स्टोन्स को लगाए बिना स्प्रिंग्स के नहीं आमीर बॉक्सी के पास सोने की गर्दन होगी मैं इसका पहले वाले के जैसे ही सिर जोड़ूँगी और वो आख मार रहा है शरार थी मज़ा किया दोस्त हमारे मॉंस्टर को पकड़ो और मैं सब को जोड़ूँगी इससे पहले की देर हो जाए लेकिन मैंने बहुत मेहनद की थी तुम्हें और सीथना चाहिए पहले अच्छे तरीके से देखो पार्टनर मुझे याद है थोड़ा अंदर की तरफ परड़ी को चुकाने के लिए मैं स्क्वेर बेली को ध्यान से लगाऊंगी चलो हाथ लगाए बढ़िया है ये थोड़े मुड़े हुए है बहुत बढ़िया असे हाथेली की जरुवत है दुबारा मैंने हाट ग्लू लगाई है और ध्यान से गोल्ड की उंग्लिया लगाऊंगी पॉस बढ़िया लग रहे है उसे कुछ मिंटों के लिए गिरने मत देना और मैं उसका टैमरन एसेसरीज लगाऊंगी ये एक सूपर स्टार है और इस लुक में खास ये शाइनी बैज है हैंडल के बारे में मत भूलना मैं उसे कॉइन खुलाऊंगी ताकि वह नरास ना हो बढ़िया ग्रूपी मूवमेंट है काश तुम स्वीशी होती उसके रेंबो फ्रेंज फिजर्स भान भठका रहे है मेरी जीब करीब है अकेले खेलना बोरिंग है हे कैरोल शाइद हम साथ में एक रेंबो पार्टी कर सकते हैं क्या तुम देख नहीं सकती मैं बिसी हूँ और क्या होगा अगर तुम एक गर फिर सोचो तो शूँ मैंने लगबर ये लेवल खत्म कर लिया है खेल खत्म नहीं मैं इस प्लश से तंग आ गई हूँ अपने कार्टोनिस रॉबलक्स दुनिया में वापस जाओ आँ क्या मुझे अब कॉटन के साथ खेलना होगा मैंने ज़्यादा ही कर दिया बस रो मत सांड्रा अम मैं तुम्हारे दोस को जिन्दा कर दूँगी ये वापस वैसा नहीं हो सकता ये क्या मुसीबत है नर्स कैरल एक निराज पेशन्ट को जिन्दा कर देगी एक, दो, तीन ख्लियर, लाड उसे बख्ष दो धड़कन नहीं चल रही लेकिन वो अभी भी हैंडसम है और ये और गंस तुम्हें पता है मेरे पास एक बड़ी आइडिया है ले टे रहा हो पेशन्ट आपरेशन शुरू हो गया है सांड्रा के दोस को ठीक करने के लिए ये वाइड धगा एकदम सही है पीछे का हो गया है खास हाइलाइट का समय है स्लाइमी हैड जानना चाहोगे चलो ब्लू में एलास्टिक ब्रेन डालते हैं और इससे सिल दे हमें सिर्फ एक छोटे से होल करने की जरुत है पढ़िया लो पकड़ो और देखो वाँ किसे ने गॉगल लाइट बनाने का सोचा है तुमने उसे एक नई जिंदगी दी है प्रियेटर को बोनस नहीं मिलना चाहिए माफ करना मेरी गलती है मिठाईयों ने मेरी स्ट्रेस से लड़ने में मदद की मैं समझ रही हूँ मीठे की शकीन ऐसे ही रहो हानी जेली हमेशे अच्छा उप्शन है क्या मैं तुम्हारी स्वादिश च्रीट खा सकती हूँ एक आइडिया आया इसे रेंबो फ्रेंस की तरह बनाओ ठीक है अगर तुम कहती हो तो ठीक है क्यों नहीं सबसे पहले जार को पेंट करने की जरूरत है वुश और ढकन को काट दिया शांदार शेड है ना कुछ प्लास्टिसन काम आएगी अपनी हतेलियों से एक बोल बनाए मज़ा करना ना भूले हमारा फ्लाट येलो वाम क्राउन में बदल जाएगा और नाइफ के साथ ध्यान से हम एकसेजरीज को ब्लू के सिर्फ अलगाएगे ब्लाक टैमरन का एक डुगड़ा मुँ में बदल जाता है हम इसमें एक छोटी सी टंग चिपकाएगे याहू एक चेहरा बन रहा है खुश किसमती से माम ने मुझे बटन दिया था हम आखे जोड़ते हैं और एक ट्यूब के साथ एक छेद करेंगे गर्दन को सिलिकॉन ब्लू से कवर करें और जार को ब्लू फ्रेंट से सजाएग वाला मज़े करो ये मेरे लिए है और तुम्हें ये नहीं मिला सब कुछ कंट्रोल में है दोस क्रियेटिविटी के लिए बहुत स्वादिष्ट है पारना मुश्किल है ऐसा लगता है मैंने बहुत जादा ही स्क्वीज कर दिया मैंने तुम्हारी नोटबुक पर घ्रान कैसे नहीं दिया हाँ आटो बाइग्राफी हो गई लेकिन कोई बात नहीं मेरे पास रेंबो जर्नल बनाने की एक नई वज़ा है दिलचस्प लगता है वेट पाइप से जल्दी से हानी जली हटा ले और ये हट गया सौफ्ट औरेंज पॉम पॉम चिपकाए तुम्हारा समय भी आएगा और बातरूम स्पंज के नसीब में कुछ मज़िदार लिखा है ये आखों का बेस बन जाएगा हम अपने येलो पीपर्स को वाइट प्लास्टिसन पैंकेक्स के साथ कवर करेंगे एयर बबल्स को जरूर चेक करें क्लिक क्लिक फादू का काट दे उपर ब्लाक प्यूपल लगाए चलो फिर से ट्रिक करते हैं जानी पहचानी लुक है है ना अपनी जगा पर जाओ छोटी आँखे हाट ग्लू की दो बूंदे और और अरेंज हमें देख रहे है क्या आपको लगता है कि कुछ बाकी है बिल्कुल वाइट नुखी लेदाथ अच्छा मॉंस्टर है